तो आज हम समझेंगे heating effect of electric current यानी joule's law, ठीक है। तो उससे पहले हमें एक छोटा सा कहानी समझना होगा जो है इलेक्ट्रिक बल्ब किस तरह से काम करते हैं, ठीक है, किस तरह से ग्लो होते हैं इलेक्ट्रिक बल्ब। देखो ध्यान से, let's say ये एक इलेक्ट्रिक बल्ब है, ठीक है। तो ये जो बल्ब है इसके अंदर क्या होंगे, एक वायर होंगे और इस वायर का नाम क्या है, टंगस्टन, टंगस्टन, ठीक है। तो टंगस्टन की जगह पे दूसरा वायर क्यों नहीं रखा, जैसे कि कॉपर मान लो या कोई भी वायर क्यों नहीं रखा, क्योंकि टंगस्टन वायर की बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। अगर कॉपर वायर रखेंगे वो जल जाएंगे, ठीक है। अभी देखो इस वायर को, इस बल्ब को मैंने कनेक्ट कर दिया एक बैटरी से, ठीक है, इस तरह से एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया। अभी क्या होंगे, बैटरी से करंट फ्लो होंगे, करंट यानी इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे, है ना। तो जब करंट फ्लो होंगे बैटरी से तो क्या होंगे, यहाँ पे इस वायर में करंट आ जाएंगे, यानी इस टंगस्टन रेजिस्टेंस में वायर करंट आ जाएंगे, ठीक है। Because of that ये जो वायर है ये गर्म हो जाएंगे, ठीक है। जब ये गर्म होंगे तो ये हीट प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। वो जो हीट प्रोड्यूस करेंगे साथ में लाइट भी प्रोड्यूस करेंगे, and because of that light हमको रोशनी मिलता है, ठीक है। तो ये है इलेक्ट्रिक बल्ब की कहानी। और क्योंकि इस टंगस्टन वायर के पास बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस है, because of that ये पिघल नहीं जाएंगे, ठीक है। हालांकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होंगे, ठीक है। अभी ध्यान से देखो, अगर इसको मैं एक रेजिस्टेंस से रिप्लेस करूं, ठीक है, let's say एक सिंपल सा रेजिस्टेंस लिया, उससे रिप्लेस किया, मान लेते हैं कोई वायर है, टंगस्टन भी सोच सकते हो, जो भी सोचना है, ठीक है। तो ये वायर भी उसी तरह गर्म होंगे। तो क्वेश्चन ये है कि कितना गर्म होंगे। अगर कोई पूछे आपसे कि कितना गर्म होंगे तो आपको क्या चाहिए होंगे, एक फॉर्मूला चाहिए होंगे, और वही फॉर्मूला है H is equal to I square R T, ठीक है। और ये फॉर्मूला किसने दिया था, जूल ने, ओके, जूल। और इसी को हम क्या कहते हैं, joule's law, ठीक है। अभी दो क्वेश्चन अराइज होते हैं। नंबर वन, ये फॉर्मूला आया कहाँ से, और नंबर टू is यहाँ पे ये जो वायर गर्म हुआ, ये जो रेजिस्टेंस गर्म हुआ, क्यों गर्म हुआ, कैसे, किस तरह से, इनसाइड मैकेनिज्म क्या है इसकी हीट अप होने की। तो पहले हम समझते हैं ये जो वायर है रेजिस्टेंस ये गर्म क्यों हुआ, ठीक है। ध्यान से देखना, ये एक कंडक्टर है, ऐसे मान लिया एक कंडक्टर है, तो कंडक्टर के इनसाइड क्या होंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे। अभी ये कंडक्टर किसी वायर से कनेक्टेड नहीं है, किसी बैटरी से कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। तो ये सब जो इलेक्ट्रॉन्स है रैंडम डायरेक्शन में इधर उधर मूव करते रहेंगे, ठीक है, हर डायरेक्शन में ऐसे मूव करते रहेंगे। अभी क्या होंगे, let's say मैंने एक बैटरी कनेक्ट कर दिया, ठीक है, यहाँ पे एक बैटरी कनेक्ट कर दिया, बैटरी का ये positive terminal and this is negative terminal. तो अगर ये पॉजिटिव टर्मिनल होंगे तो ये टर्मिनल भी पॉजिटिव होंगे और ये साइड भी नेगेटिव होंगे, ठीक है। तो इस केस में क्या होंगे, ऑलवेज एक कॉन्सेप्ट है कि हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल तक एक इलेक्ट्रिक फील्ड फ्लो होंगे। तो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल यानी ये है हाई पोटेंशियल और ये है लो पोटेंशियल, ठीक है। तो बेसिकली ये हो गया हाई पोटेंशियल और ये हो गया लो पोटेंशियल। तो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल तक एक इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे फ्लो होंगे।
अभी ध्यान से देखो, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है, इन इलेक्ट्रॉन्स को इस केस में अभी आफ्टर कनेक्टिंग द बैटरी एक इलेक्ट्रिक फील्ड मिल गया, ठीक है। और physics की एक खास कॉन्सेप्ट है, वो ये है कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में एक इलेक्ट्रॉन को रखोगे यानी नेगेटिव चार्ज को रखोगे तो क्या होंगे, that will move in the opposite direction of electric field. तो बेसिकली इसके ऊपर एक फोर्स लगेंगे और फोर्स का फॉर्मूला क्या है, F is equal to Q E, और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन्स भागेंगे और पॉजिटिव चार्ज रखेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड के सेम डायरेक्शन में मूव करेंगे, ठीक है। तो अभी ये सब जो इलेक्ट्रॉन्स है इनको इलेक्ट्रिक फील्ड मिल गया, तो बिकॉज ऑफ दैट ये जो इलेक्ट्रॉन्स रैंडमली मूव कर रहे थे ये सब इलेक्ट्रॉन्स एक ही डायरेक्शन में opposite to the direction of electric field, तो यहाँ पे ये है इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, ठीक है। तो opposite to the direction of electric field हर एक इलेक्ट्रॉन मूव करने लगेंगे, ठीक है। तो अभी देखो जब ये मूव करेंगे उसके पास कुछ वेलोसिटी होंगे, वेलोसिटी होना यानी उसके पास कुछ काइनेटिक एनर्जी होंगे, ठीक है। तो कुछ काइनेटिक एनर्जी लेके मूव करेंगे। अभी क्या होंगे, ये जो कंडक्टर है, कंडक्टर के अंदर एटम्स होंगे, ये सब जो इलेक्ट्रॉन्स है कहाँ से आया, उन्हीं एटम में से आया, ठीक है। तो वो जो एटम्स है, इलेक्ट्रॉन्स निकल गए उन एटम्स से, तो वो सब एटम्स अभी क्या बन गया, आयन बन गया, ठीक है। तो बेसिकली इनसाइड क्या होंगे, एटम या तो आप आयन बोल सकते हो, ठीक है। तो ये सब जो आयन्स है यहाँ पे एटम्स है, इन एटम्स को ये जो इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं ये सब इलेक्ट्रॉन्स कोलाइड करेंगे, ठीक है। जब कोलाइड करेंगे, कोलिजन होंगे, तो ये जो एटम्स है वो सब वाइब्रेट करने लगेंगे, ऐसे ऐसे मतलब वाइब्रेट करने लगेंगे। क्यों? क्योंकि उसको काइनेटिक एनर्जी मिल गया, ठीक है। कहाँ से मिला काइनेटिक एनर्जी? इलेक्ट्रॉन मूव हुआ, इलेक्ट्रॉन के पास वेलोसिटी है, वेलोसिटी होना यानी इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी है, ठीक है। जब इलेक्ट्रॉन कोलाइड करेंगे इन एटम्स को तो क्या होंगे, कुछ काइनेटिक एनर्जी से कोलाइड करेंगे, ठीक है। जब इलेक्ट्रॉन्स काइनेटिक एनर्जी से कोलाइड करेंगे इन एटम्स को, तो इन एटम्स को भी एनर्जी मिलेंगे और बिकॉज ऑफ दैट एनर्जी ये सब एटम्स क्या होंगे, ऐसे वाइब्रेट करने लगेंगे, ठीक है। तो अभी इस केस में क्या होंगे, इन एटम्स को एनर्जी मिल गया, ठीक है। वही एनर्जी शो अप होंगे, ट्रांसफर होंगे एज ए हीट एनर्जी, ठीक है। तो बेसिकली उस एनर्जी की वजह से जो एनर्जी मिला इन एटम्स को, उस एनर्जी की वजह से क्या होंगे, ये जो कंडक्टर है ये गर्म हो जाएंगे, ठीक है। तो दैट इज द कहानी। तो बेसिकली अगर आपको कोई पूछे कि ये जो कंडक्टर गर्म हुआ क्यों हुआ, because of the kinetic energy, ठीक है। तो पहले देखो बैटरी कनेक्ट किया तो यहाँ पे हाई, यहाँ पे लो पोटेंशियल, हाई से लो पोटेंशियल क्या हुआ, इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हुआ। इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रिक फील्ड में होंगे तो मूव करेंगे अपोजिट डायरेक्शन में, और उसी मूवमेंट के कारण उन, उन इलेक्ट्रॉन्स के पास क्या आ गया, काइनेटिक एनर्जी आ गया, और उन्हीं काइनेटिक एनर्जी को लेके इलेक्ट्रॉन्स ने कोलाइड किया किसको, यहाँ पे जो एटम्स है, ठीक है। बिकॉज ऑफ दैट एटम्स ऐसे वाइब्रेट करने लगा।
जब ये एटम्स वाइब्रेट करेंगे तो क्या होंगे, हीट प्रोड्यूस होंगे एंड बिकॉज ऑफ दैट ये कंडक्टर गर्म होंगे, ठीक है। तो कितना गर्म होंगे उसके लिए फॉर्मूला है ये, ठीक है। अभी क्वेश्चन ये है कि ये फॉर्मूला आया कहाँ से, एकदम सिंपल है, देखना। ये जो कंडक्टर है इसको मैंने ऐसे ड्रॉ किया, मान लेते हैं यही है ये कंडक्टर, ठीक है। तो ये पॉजिटिव पोटेंशियल, हाई पोटेंशियल और यहाँ पे low potential, okay. Let's say battery का एक पोटेंशियल है V, ठीक है, V वोल्ट। तो V वोल्ट कहाँ पे होंगे, पॉजिटिव टर्मिनल में और नेगेटिव में जीरो वोल्ट। तो ये जो पॉइंट है, ये जो साइड है इस रेजिस्टर की या कंडक्टर की, तो यहाँ पे पोटेंशियल होंगे हाई पोटेंशियल और इस साइड में क्या होंगे, लो पोटेंशियल, ठीक है। और इसमें जो पोटेंशियल होंगे उसको मैंने नाम दिया, सपोज क्या नाम दिया, वी ए दे देते हैं, ठीक है। और इसमें जो पोटेंशियल है इसको नाम दिया वी बी, क्योंकि इसको बी पॉइंट कंसिडर किया, ये ए पॉइंट है, ठीक है। अभी देखो जब करंट फ्लो होंगे तो कहाँ से कहाँ तक फ्लो होंगे, ऑलवेज हाई से लो, है ना। तो अब यहाँ पे पूछ सकते थे कि मतलब इस पॉइंट को मैंने लो क्यों कहा और इसको हाई क्यों कहा, ठीक है। ऐसे भी समझ सकते हो कि करंट ऑलवेज हाई से लो फ्लो होंगे, तो इस डायरेक्शन में से करंट फ्लो हो रहा है, यानी आप बोल सकते हो ये पॉइंट हाई होंगे और ये पॉइंट लो होंगे, ठीक है। तो बेसिकली आप बोल सकते हो करंट इस डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को इनिशियल पॉइंट भी बोल सकते हो, ठीक है। और इस पॉइंट को क्या बोल सकते हो, फाइनल पॉइंट। क्लियर है यहाँ तक? अभी ध्यान से देखो, अक्रॉस दिस रेजिस्टर अगर आपको पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए तो आप क्या लिखोगे, let's say potential difference is V, ठीक है। तो उसको क्या लिखोगे, पोटेंशियल डिफरेंस, फाइनल पोटेंशियल कितना है, ये फाइनल पॉइंट है, तो ऑलवेज हम क्या करते हैं, फाइनली फाइनल से इनिशियल को माइनस करते हैं, ठीक है। तो फाइनली पोटेंशियल इसमें कितना है, फाइनल पॉइंट में पोटेंशियल इज वी बी, ठीक है। तो इसको हमने लिख दिया V B minus initial point ये है, इसमें पोटेंशियल कितना है वी ए, तो यहाँ पे वी ए लिख दिया, ठीक है। तो एक फॉर्मूला है सेकंड चैप्टर में हमें मिला था। फॉर्मूला क्या था कि potential energy is equal to charge into potential, ठीक है। पोटेंशियल को वी लिखोगे, पोटेंशियल एनर्जी का सिंबल क्या है, कैपिटल यू, ठीक है। तो अभी देखो इस पॉइंट में पोटेंशियल एनर्जी होंगे कुछ, क्योंकि इसके पास इस पॉइंट में क्या है, पोटेंशियल है, और करंट मूव कर रहे हैं, मतलब क्या मूव कर रहे हैं, चार्ज मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो चार्ज मूव कर रहे हैं उसको हमने क्यू लिखा। इस पॉइंट पे जो पोटेंशियल एनर्जी होंगे उसको लेट्स से कहा यू ए, और यू ए की वैल्यू कितना होंगे, चार्ज इनटू जो पोटेंशियल होंगे इस पॉइंट में कितना है, वी ए कंसीडर किया, ओके। सिमिलरली इस पॉइंट में भी क्या होंगे, इस पॉइंट में भी पोटेंशियल एनर्जी होंगे, ठीक है। तो इस पॉइंट में पोटेंशियल एनर्जी कितना होंगे, कैसे लिखोगे, यू बी लिख दिया suppose, and this is equal to charge कितना है क्यू, सेम ही चार्ज होंगे, है ना। तो इस पॉइंट में पोटेंशियल कितना है, वी बी कंसीडर किया, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ये लिखा था, सिमिलरली अगर हम पोटेंशियल एनर्जी की डिफरेंस लिखें, डिफरेंस इन पोटेंशियल एनर्जी, इसको यू कहा, तो क्या लिखेंगे, फाइनल पॉइंट में कितना पोटेंशियल एनर्जी है, दैट इज यू बी, ठीक है। तो हम लिखेंगे U B is the final potential energy, और इनिशियल पॉइंट में जो पोटेंशियल एनर्जी है दैट इज यू ए।
तो from here we can write U B की वैल्यू कितना है, क्यू वी बी, ठीक है, माइनस यहाँ पे क्या लिखोगे, क्यू वी ए, ठीक है। तो हमने रिप्लेस कर दिया यू बी की वैल्यू को। अभी यहाँ से हम लोग क्यू को कॉमन ले सकते हैं, तो क्या लिखेंगे, V B minus V A, ठीक है। तो ये जो पोटेंशियल की डिफरेंस है V B minus V A, ये क्या है, पोटेंशियल की डिफरेंस। तो यही डिफरेंस को हम बोलेंगे बैटरी का जो पोटेंशियल है वी। तो basically V B minus V A की कुछ जो वैल्यू आएंगे पोटेंशियल के, उसको हमने वी कह दिया, ठीक है। तो यहाँ पे यू इज इक्वल टू क्या लिखेंगे, ये फॉर्मूला आ गया। एकदम सिंपल है कहानी, है ना, इजी है। तो अभी एक चीज ध्यान से देखना, यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन्स को काइनेटिक एनर्जी मिला, जिस काइनेटिक एनर्जी से इलेक्ट्रॉन्स ने हिट किया था, कोलाइड किया था एटम्स को, बिकॉज ऑफ दैट ये गर्म हो गया, वो काइनेटिक एनर्जी आया कहाँ से? Because according to conservation of energy, energy कहीं से कहीं ना आना होगा, है ना। तो ऐसा तो नहीं है कि मतलब यहाँ पे अचानक क्रिएट हो गया, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो यहाँ पे जो काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन के पास आया, कहाँ से आया? इन्हीं पोटेंशियल एनर्जी से आया, ठीक है। तो इसी पोटेंशियल एनर्जी से काइनेटिक एनर्जी मिला इन इलेक्ट्रॉन्स को। तो बेसिकली आप बोल सकते हो potential energy has converted to kinetic energy of this electrons, और वही काइनेटिक एनर्जी कन्वर्ट हो गया कहाँ पे, इस कंडक्टर को गर्म करने में, यानी हीट प्रोड्यूस हुआ, ठीक है। तो बेसिकली आप बोल सकते हो जितना पोटेंशियल एनर्जी होंगे that will be equal to kinetic energy of the electrons, ठीक है। यहाँ पे आप लिख देना ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो ये जो पोटेंशियल एनर्जी है इसको यू लिखा, काइनेटिक एनर्जी को के ई लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, जो लिखना है, है ना। तो काइनेटिक एनर्जी जितना होंगे पोटेंशियल एनर्जी उतना होंगे। तो बेसिकली आप बोल सकते हो ये जो काइनेटिक एनर्जी है that can be written as Q V. Basically मैं कह रहा हूँ ये जो काइनेटिक एनर्जी है इसको आप लिख पाओगे सीधा क्यू इंटू वी, ठीक है। तो यह है सिंपल कहानी। तो काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन की जो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी होंगे that can be written as potential energy, और उसका वैल्यू क्या है क्यू वी। यहाँ तक क्लियर है, इजी है, ओके। तो अभी ध्यान से देखना, ये जो हीट हुआ, गर्म हुआ, that is heat is nothing but an energy, right. तो वो एनर्जी कहाँ से है, काइनेटिक एनर्जी से, ठीक है। तो ये जो काइनेटिक एनर्जी है इसको आप बोल सकते हो हीट एनर्जी, ठीक है। तो इसको हमने एच लिख दिया, तो H is equal to Q भी मिलेंगे यहाँ से, ठीक है, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी जितना होंगे उतना गर्म होंगे, ठीक है। तो वही काइनेटिक एनर्जी कन्वर्ट होंगे हीट एनर्जी पे, ठीक है। तो कितना गर्म होंगे उसको हम लोग लिख सकते हैं H is equal to Q into V. एक बेसिक सा फॉर्मूला है, आपको मिले हैं पहले भी, है ना। तो फॉर्मूला क्या है कि current is equal to charge divided by time. तो यहाँ से आप चार्ज इज इक्वल टू क्या लिखोगे, आई इंटू टी लिखोगे, ठीक है। तो charge is equal to I into T लिखोगे, तो इसको हम लिख सकते हैं आई टी वी। तो एच इज इक्वल टू इतना वैल्यू आ गया, ठीक है। तो अगर आपको करंट दिया रहे, सपोज टाइम भी दिया रहे, फिर वोल्टेज पोटेंशियल जो है बैटरी की वो भी दे के रखा, तो उस केस में आपको पूछा हीट यहाँ पे प्रोड्यूस कितना होंगे, तो उसको निकालने के लिए आप इस फॉर्मूला को बिठाओगे। लेकिन अगर इसमें से कोई एक वैल्यू नहीं दिया, लेट्स से रेजिस्टेंस दे के रखा, तो उस केस में आप कैसे निकालोगे वैल्यू, उसके लिए इस फॉर्मूला को मॉडिफाई करना होगा। कैसे करोगे, आपको मालूम है ओम्स लॉ। ओम्स लॉ क्या है, V is equal to I R, है ना। तो यहाँ से अगर ये जो फॉर्मूला है यहाँ पे V की जगह पे आप आई आर लिखे तो you can write it as like this ना। तो फिर यहाँ पे क्या होंगे, I square, I square R T लिख सकते हो, ठीक है। तो हीट प्रोड्यूस कितना हुआ उसको निकालने के लिए हम लोग इस फॉर्मूला को भी यूज कर सकते हैं। जस्ट मॉडिफिकेशन इजी है। तो रेजिस्टेंस की वैल्यू देकर रखा, किसकी रेजिस्टेंस, इसकी रेजिस्टेंस। फिर टाइम कितना लेंगे, वो जो चार्ज या जो करंट फ्लो हो रहा है कितना टाइम के लिए फ्लो हो रहा है, है ना, ज़्यादा टाइम के लिए फ्लो होंगे तो ज़्यादा गर्म होंगे ये रेजिस्टेंस, ठीक है। फिर यहाँ पे करंट कितना फ्लो हो रहा है, ज़्यादा करंट फ्लो होंगे तो भी क्या होंगे, ये रेजिस्टेंस ज़्यादा गर्म होंगे, ठीक है। अभी देखो इसको और थोड़ा सा मॉडिफाई करके लिख सकते हैं। अगर आई को रिप्लेस करें तो यहाँ पे आप लिख सकते हो I is equal to V by R, ठीक है। तो ये तो कर सकते हो आप, आई को रिप्लेस कर सकते हो, है ना। तो कौन सी फॉर्मूले में करोगे, इसमें करना, इसमें करना, कोई एक ही बात है, है ना। तो सपोज मैंने इसमें रिप्लेस कर दिया, ठीक है, आई को, तो आई की जगह पे लिखेंगे V by are, okay. फिर क्या लिखेंगे टी, और यहाँ पे क्या है V, तो it will become V square T by R, ठीक है। तो अगर आपको वोल्टेज देकर रखा बैटरी के, या तो ऐसे भी दे सकते हैं कि अक्रॉस दिस रेजिस्टेंस कितना वोल्टेज है, दैट इज वी, ठीक है, और into time divided by R, ये क्या देंगे आपको, हीट कितना प्रोड्यूस होंगे, कितना गर्म होंगे वो देंगे। तो ये जो फॉर्मूलाज मिले हमें, ये, ये, ये है ना, तो इन्हीं फॉर्मूलाज को कहते हैं joule's law, ठीक है। और यही जो टॉपिक है इसका नाम क्या है, ऐसे भी बोल सकते हो heating effect of electric current. तो बेसिकली मीनिंग क्या है, करंट फ्लो हुआ तो ये जो कंडक्टर है, ये जो रेजिस्टेंस है, ये गर्म हुआ, हीट हुआ, तो वही है इलेक्ट्रिक करंट की वजह से कंडक्टर या रेजिस्टर क्या होंगे, हीट होंगे, ठीक है। वही है heating effect of electric current. Okay, clear है। तो अभी एक काम करते हैं, इसको नोट डाउन करके रखो, हम लोग अभी नेक्स्ट एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और एक चीज यहाँ पे जो हीट मिलेंगे इसका एसआई यूनिट क्या होंगे, जूल, ठीक है। अगर जूल को कैलोरी में लिखना है तो कैसे लिखोगे, देखो सपोज हीट की जो ये फॉर्मूला कितना आया, आई टी वी या तो आई स्क्वायर आर टी कुछ भी बोल सकते हो अभी, है ना। तो ऐसा यूनिट क्या होंगे, जूल, ठीक है। अगर इसको कैलोरी में लिखना है, अब क्या करोगे, इसको 4.18 से डिवाइड कर दोगे, ठीक है। आर टी इसको 4.18 से डिवाइड कर दोगे और यहाँ पे लिख दोगे कैलोरी, ठीक है। जूल को कैलोरी में कन्वर्ट करने के लिए हमें डिवाइड करना होगा 4.18 से, ठीक है। तो एज पर क्वेश्चन हम लोग को ये चीज देखना होगा, ओके। तो आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो, ठीक है। क्या पूछा क्वेश्चन में, A 10 volt storage battery of negligible internal resistance is connected across a 50 ohm resistor made of alloy. How much heat energy is produced in the resistor in 1 hour? What is the source of this energy? Okay, कितना हीट प्रोड्यूस होंगे वो निकलने दिया। तो आपको वैल्यू क्या क्या देकर रखा, आपको देकर रखा V की value that is how much, 10 volt, ठीक है, ये देकर रखा। फिर क्या दिया, R की वैल्यू, रेजिस्टेंस की वैल्यू 50 ओम ये दिया, और फिर टाइम कितना दिया, 1 आवर, ठीक है। इसको किसमें कन्वर्ट करना होगा, सेकंड में, तो you can write it as 3600 second, okay. तो 1 आवर इज इक्वल टू इतना सेकंड। कैसे होता है मालूम नहीं है तो मैं दिखा देता हूँ थोड़ा सा, ओके। तो 1 मिनट में कितना सेकंड होता है, 1 minute is equal to 60 second, है ना। तो 60 मिनट में कितना सेकंड होंगे, 60 इंटू 60 सेकेंड, है ना। तो this is nothing but 3600 second. तो 60 मिनट मतलब 1 आवर, ठीक है, 1 आवर में इतना सेकेंड्स होंगे। तो यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगाओगे हीट को निकलने के लिए, इस फॉर्मूला को लगाओगे, क्योंकि यहाँ पे वी आर टी देकर रखा, वी आर टी देकर रखा है ना। तो H can be written as V square T by R, ठीक है। तो इसको क्या लिखोगे, V की जगह पे 10 स्क्वायर है ना, इंटू टाइम लिखोगे 3600 डिवाइडेड बाय आर क्या लिखोगे 50 ओम। तो इसको कैलकुलेट कर लेना, ठीक है, कर सकते हो ना। ये 10 इंटू 10 100 हो जाएंगे, तो कुछ आंसर आएंगे, that answer will be 7200, okay, joule आएंगे, ओके। अगर इसी को कन्वर्ट करना है सपोज कैलोरी में, तो आप क्या लिखोगे, 7200 डिवाइडेड बाय 4.18 लिख दोगे, ओके, और यहाँ पे कैलोरी लिखोगे अगर कन्वर्ट करना है तो, ठीक है। और साथ में और एक क्वेश्चन पूछा कि ये जो एनर्जी है ये हीट क्या है, heat is nothing but energy है ना। ये हीट एनर्जी आया कहाँ से, ऑब्वियसली एनर्जी होंगे तो कहीं से कहीं ना तो आना पड़ेगा, है ना। तो वो एनर्जी आया कहाँ से, बैटरी के अंदर जो केमिकल एनर्जी है उसमें से आया, ठीक है। तो यही है कहानी, सिंपल कहानी, ठीक है। आप लोग प्रैक्टिस कर लेना, आराम से हो जाएंगे, ओके। तो एक काम करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम लोग इलेक्ट्रिक पावर के कॉन्सेप्ट को देखेंगे और उसमें भी पावर के ऊपर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। इस तरह से सॉल्व करने से आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाता है, है ना। ओके, तो तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना, शेयर करना, ठीक है। Thank you.